तो फिर हम बात करेंगे FTX token के प्राइस मूवमेंट के बारे में, अपडेटेड लेवल्स और आने वाले दिनों में इस कॉइन के टारगेट्स क्या रहेंगे। करंटली कॉइन 5.6 USD से ऊपर ट्रेड कर रहा है। 6 USD वाला लेवल इस कॉइन ने अभी ट्राई किया। कल से अभी तक ऑलमोस्ट 45% से ज़्यादा का मूवमेंट वापस से इसकी प्राइस में देखने को मिल रहा है। और जिन्होंने हमारे प्रीवियस एंट्री पॉइंट्स में इस कॉइन को बाई किया है उनको पोर्टफोलियो में अच्छा प्रॉफिट तो होगा ही। दूसरा उनके जो टारगेट्स हमने बताए थे एज इट इज़ ये कॉइन मूव करके हिट कर रहा है। अभी इस कॉइन के नेक्स्ट टारगेट क्या रहेंगे, क्या सिनारियो बन रहा है, किन लेवल्स पर प्राइस जा सकती है, दूसरा जिन्होंने एंट्री नहीं ली है वो किन लेवल्स पर आने पर एंट्री ले सकते हैं। ओवरऑल सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जा सके। चैट एक्सेस रहेगा, क्रिप्टो क्वेरीज रोल की जाएगी, सिग्नल शेयर किए जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। 5.6 USD से ऊपर अभी ये कॉइन ट्रेड कर रहा है। 6 USD से ऊपर वाला लेवल इस कॉइन ने ट्राई किया। और डेली का चार्ट ओपन करें तो यहाँ पर रिसेंट पिछले एक महीने से ज़्यादा टाइम फ्रेम से ये कॉइन मूव कर रहा है। और यहाँ पर इस कॉइन ने नवंबर के स्टार्टिंग में 1 USD वाले लेवल से मूव करना स्टार्ट किया। एक अच्छा ब्रेकआउट 5.5, 5.4 USD तक ट्राई किया था और उसके बाद से बीच बीच में थोड़े करेक्शन के बाद से बैक टू बैक ये कॉइन मूव कर रहा है। तो तब से लेकर अभी तक हम आपको इस कॉइन के रेगुलर अपडेटेड लेवल शेयर कर रहे हैं और जैसी जैसी पॉसिबिलिटी रही है एंट्री भी हमने शेयर की है। यहाँ से जब मूवमेंट हुआ था तो हमने इस कॉइन में थोड़ा सा ये कॉइन रिस्की है इसलिए आपको बताया था कि आपको बहुत ज़्यादा पार्ट इसमें पुट नहीं करना, यानी कि आपकी जो टोटल कैपिटल है उसका 10 टू 12% पार्ट ही इसमें लगाना है। भले ही चाहे ये कॉइन अच्छा मूव कर रहा है, हम नॉर्मल प्रॉफिट इस कॉइन में लेंगे क्योंकि ये रिस्की हो सकता है। प्रीवियसली इस कॉइन ने आ, ये FTX exchange का टोकन है तो FTX से रिलेटेड जो भी 2022 के अंदर आ, जो भी स्कैम वगैरह हुआ था और उस वजह से ये टोकन की प्राइस बहुत ज़्यादा ड्रॉप हुई थी। तो इसमें हम बहुत ज़्यादा कैपिटल लगा करके रिस्क नहीं ले सकते, लेकिन प्रॉफिट भी जनरेट करना है तो नॉर्मल कैपिटल के साथ नॉर्मल प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। तो यहाँ हमने आपको फोर USD 4.5 पर जो क्विक एग्जिट करना चाहते हैं उनको एग्जिट करवाया। दूसरा ये भी बताया था कि ये कॉइन ओवरऑल मूव करेगा और हम कह सकते हैं कि नवंबर के बाद ये कॉइन वापस मूव करके दिसंबर या जनवरी के अराउंड में 8 टू 10 USD तक चला जाएगा। ये हमने प्रीवियस वीडियो में बताया हुआ है कि जो होल्ड करना चाहते हैं और कम कैपिटल लगी हुई वो होल्ड कर सकते हैं, आपको अच्छा प्रॉफिट होगा। 8 टू 10 USD तक होल्ड रखें। और जब जब हम आपको इस कॉइन के अपडेटेड लेवल शेयर करते हैं, कोई भी कॉइन जब आपने पोर्टफोलियो में ऐड किया हुआ है उसके अपडेटेड लेवल्स अगर आपको शेयर किए जाते हैं तो आपको उससे रिलेटेड वीडियो ज़रूर वॉच करना है।
दूसरा, यहाँ पर जब ड्रॉप हुआ था हमने आपको 3.2, 3.3, USD वाले लेवल पर इस कॉइन में एंट्री शेयर की, फिर क्विक प्रॉफिट जनरेट किया हमने 4.5, 4.8 यूएसडी वाले लेवल पर, फिर इसमें यहाँ पर ड्रॉप हुआ था, फिर 3.6 यूएसडी पर हमने एंट्री ली थी और यहाँ से अभी जो मूवमेंट हुआ था उसमें हमने प्रॉफिट जनरेट किया। दूसरा, जो शॉर्ट टर्म के टारगेट थे हमारे, वो हमने ट्वेंटी एट ऑफ नवंबर को जो हमने एंट्री शेयर की थी आपको, ट्वेंटी एट नहीं, ट्वेंटी सिक्स को हमने जो एंट्री शेयर की थी, यानी यहाँ हमने बाई किया था। जब उसके बाद हमने जो शॉर्ट टर्म के टारगेट आपको 5.2 से लेकर 5.5 बताए थे, तो इसमें से इसने 5.5 को हिट किया था, five point, five point two को हिट किया था, 5.5 हिट नहीं किया था, तो उस लेवल को भी आज इस कॉइन ने हिट किया। दूसरा, अभी हमने 3-4 दिन पहले जो अपडेटेड लेवल शेयर किए थे उसमें हमने 5.8 तक का टारगेट बताया था कि 5.8 तक भी जाने के चांसेस हैं यहाँ से, क्योंकि जिस टाइप से इस कॉइन ने बहुत ज़्यादा ड्रॉप इस बार नहीं लिया है। डेली के अंदर अगर बात करें तो जो 4 यूएसडी वाला लेवल है उसको सपोर्ट मेंटेन किया हुआ है और यहाँ से वापस ही मूव करेगा और 5.7 यूएसडी वाला जो लेवल है वो जैसे ही ब्रेक करेगा तो फिर 5.8 6 यूएसडी तक प्राइस जाएगी। तो वही चीज़ें देखने को मिली। 5.7 यूएसडी वाला डेली के अंदर रेजिस्टेंस एरिया है जिसको इसको ने ट्राई किया, ऑलमोस्ट ब्रेक किया, लेकिन अब इंपॉर्टेंट रहेगा कि इससे ऊपर डेली क्लोजिंग करता है नहीं करता है। दूसरा, कल वीकली क्लोजिंग भी होनी है, तो वीकली में भी बहुत सारे सिनेरियोज जो वो चेंज हो जाते हैं। तो वीकली के अंदर इस कॉइन को 5 यूएसडी वाला जो लेवल है, 4.85 यूएसडी वाला लेवल, वो एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया था जहां से बार बार रिजेक्ट हो रहा था। अब अगर वीकली के अंदर ये कॉइन 5 यूएसडी से ऊपर या 4.8 से ऊपर क्लोज कर लेता तो फिर हमारा जो 8 टू 10 यूएसडी वाला टारगेट है वो बहुत दूर नहीं रह जाएगा और क्विक मूव करके उस लेवल को ये अचीव करेगा और उनके लिए ज़्यादा बेनिफिट रहेगा जिन्होंने प्रीवियस टाइम से जो हमने एंट्री आपको शेयर की थी 3.2, 3.33 यूएसडी इन लेवल से होल्ड किया हुआ है, और जिन्होंने पहले उससे भी पहले बाई किया उनके लिए ज़्यादा बेनिफिट रहेंगे। दूसरा, अभी इस कॉइन ने 5.8 से ऊपर वाले लेवल को हिट किया है, आपने प्रॉफिट जनरेट किया होगा। जिन्होंने प्रॉफिट जनरेट नहीं किया है, देखिए बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएटिंग इस कॉइन में फ्लक्चुएशन देखने को मिलती है। और जब तक ये कॉइन अभी देखिए अगर आपने बाय किया हुआ है, आपकी जो एंट्री है 4 यूएसडी है उसे नीचे की है और होल्ड करना चाहते हैं, आप होल्ड कर सकते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा ड्रॉप इस कॉइन में देखने को नहीं मिलेगा। दूसरा, जो क्विक प्रॉफिट जनरेट करना चाहते हैं उनके ऑलरेडी टारगेट हिट हुए हैं, जो एग्जिट नहीं हुए हैं और अभी एग्जिट होना चाहते हैं अभी एक दो दिन के अंदर वापस ये कॉइन मूव करके और 5.8 तक ट्राई करेगा। तो आप एक आपका जो टारगेट है वो 5.6 के अराउंड अभी ट्रेड कर रहा है, यहाँ आप एग्जिट होंगे, अपने 60% पार्ट को सेल करेंगे। दूसरा 5.8 से लेकर 6 यूएसडी के अराउंड में जो क्विक एग्जिट होना चाहते हैं, जो वेट कर सकते हैं, वेट का मतलब यहाँ से दिसंबर एंड तक का वेट कर सकते हैं, दिसंबर एंड यानी कि मिनिमम 20 डेज, वो यहाँ से 7 यूएसडी तक का टारगेट रख सकते हैं। अब इसमें थोड़ा सा आपको क्लियर ये करना है कि कल की वीकली क्लोजिंग हो जाती है वो ज़्यादा बेटर रहेगा, यानी कि कल इसके बाद जो भी वीडियो आता है उसको ज़रूर आपको वॉच करना है क्योंकि वीकली क्लोजिंग के बेसिस पर थोड़े बहुत सिनेरियो चेंज हो सकते हैं।
वीकली क्लोजिंग अगर 4.85 यूएसडी के अराउंड हो जाती है वो ये बहुत अच्छा रहेगा, टारगेट्स हमारे क्लियर रहेंगे। उससे नीचे होती है तो किस लेवल पर होगी, फिर डेली के अंदर कौन सा सपोर्ट रेजिस्टेंस एरिया है। अभी डेली के अंदर इस कॉइन को 4.8 सपोर्ट एरिया है, जिससे ऊपर इस कॉइन ने आ, कल की जो डेली क्लोजिंग है वो की थी, शायद यहाँ से इस कॉइन ने 4.8 यूएसडी के अराउंड ही की थी। तो आज इंपॉर्टेंट रहेगा कि अगर ये कॉइन 4.8 यूएसडी से ऊपर क्लोज कर लेता है तो 4.8 सपोर्ट बन जाएगा और ऊपर की तरफ 5.7 यूएसडी वाला जो रेजिस्टेंस एरिया है उसको ये एक आध बार और ट्राई करके ब्रेक कर देगा। और दूसरी चीज़ है कि 4.8 से ऊपर डेली क्लोजिंग होगी तो फिर ऑलमोस्ट वीकली क्लोजिंग भी 4.85 यूएसडी से ऊपर ही हो जाएगी, तो हमारा सिनेरियो दिसंबर एंड तक का सेवन यूएसडी वाला टारगेट क्लियर हो जाएगा। तो जो क्विक एग्जिट करना चाहते हैं वो 5.6 5.8 पर एग्जिट करेंगे दिसंबर एंड में सेवन यूएसडी। जिन्होंने एंट्री नहीं ली है, जिन्होंने बाई नहीं किया है, अभी जल्दीबाजी में एंट्री नहीं लेनी है, एक अच्छा खासा सेफ लेवल रहेगा तो हम आपको एंट्री शेयर करेंगे। और जल्दीबाजी में आप एंट्री लेकर के ऐसे लेवल पर स्टक हो जाते हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा रिस्की हो जाएगा, फिर आपको रिकवरी के लिए वेट करना पड़ेगा। तो हमारे वीडियोस फॉलो कीजिए, जो जो जिस जिस कॉइन में जिस जिस लेवल पर हम एंट्री शेयर करते हैं वहीं आपको एंट्री लेनी है। इसके अलावा जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, वो हमारी Premium Membership में ज़रूर इनरोल करें। वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जाएगी, चैट एक्सेस रहेगा, क्रिप्टो क्वेरीज रोल की जाएगी, सिग्नल शेयर की जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर डीएम करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे। वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा है लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.